दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें, स्टॉक रॉकेट की गति से दौड़ रहा है। यानी आप देख सकते हो कि एक तरफा तेजी बनी हुई है और पिछले एक सप्ताह में करीब 25% स्टॉक दौड़ चुका है। इसके पीछे है दो बड़ी वजह जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। इसके अलावा रेलवे इंफ्रा को लेकर दो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, उनको भी इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। और जिस तरह से वॉल्यूम टॉपर बना हुआ है, स्मॉल कैप में नंबर वन है इस समय irfc, क्या ये आने वाले समय में बहुत तेजी से दौड़ते हुए क्या थ्री डिजिट में जा सकता है? क्या ये इन्वेस्टमेंट का मौका या फिर एक बार प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए? तो irfc को लेकर बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्क, हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा बहुत सारी बड़ी डील हुई है, उस डील की वजह से यहाँ पे देख सकते हो कि तेजी का वातावरण तो बन ही रहा है, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग भी हावी हो रही है। तो क्या ऐसे में आने वाले समय फिर से स्टॉक नीचे आ सकता है, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। पिछली बार जब भी तेजी बनी तो 37 तक दो बार स्टॉक गया और वहाँ से एक हैवी रेजिस्टेंस को इसको सामना करना पड़ा और वहाँ से स्टॉक फिर नीचे आया, लेकिन इस बार इसने उस रेजिस्टेंस को तोड़ के एक नई हाई बनाई है। तो क्या इस बार स्टॉक 50 को क्रॉस कर जाएगा, जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अभी लगभग ग्यारह साढ़े ग्यारह का टाइम है। आज बाजार में नरमी है। बीएसई सेंसेक्स 65,667 के स्तर पे आपको दिखाई देगा, जहाँ पे 115 पॉइंट की गिरावट है, यानी 0.18% डाउन है। वैसे बाजार अपने डायरेक्शन को तलाश रहा है और काफ़ी वॉलेटाइल है बाजार, लेकिन नरमी बनी हुई है। लेकिन irfc ज़बरदस्त दौड़ रहा है, एक तरह से बाजार में विनर बना हुआ है। स्टॉक की शुरुआत 39.90 पर हुई, यानी शुरुआत पॉजिटिव हुई। कल की क्लोजिंग 39.70 पर थी और जो लो बना वो 39.75 का, यानी स्टॉक में आज बिल्कुल हमें गिरावट देखने को नहीं मिली। हाई 43.75 का और इस समय स्टॉक देख सकते हो कि 43.30 के आसपास है। बहुत तेज़ी से स्टॉक दौड़ रहा है, 9.07% की ज़बरदस्त तेज़ी बनी हुई है स्टॉक में। और भी ज़्यादा तेज़ी बन सकती है क्योंकि सर्किट की लिमिट 20% की है, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग भी हावी हो रही है। वॉल्यूम सुबह सुबह ही बहुत भारी बढ़ चुका है। पिछले एक महीने पहले इसका 7 करोड़ का वॉल्यूम था, 2 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। 1 वीक पहले 18 करोड़ का वॉल्यूम होता, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और 1 वीक पहले 17 करोड़ का वॉल्यूम होता, 4 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। और आज सुबह सुबह 10 बजे के समय ही 16 करोड़ का भारी वॉल्यूम हो चुका है, यानी आज वॉल्यूम में बहुत भारी उछाल आ सकता है। अब आप देख ही सकते हो कि आज जो वॉल्यूम टॉपर है उसमें लार्ज कैप में वेदांता आपको दिखाई देगा, फिर इसके अलावा स्मॉल कैप में आपको irfc, Reliance power, Suzlon दिखाई देंगे। तो यहाँ पे जो सबसे ऊपर है नंबर 1 पे है वॉल्यूम टॉपर में, वो है irfc जो 9% की तेज़ी बता रहा है। बाद में रिलायंस पावर है जहाँ पे करीब 1% की गिरावट है। सुजलॉन एनर्जी नंबर 3 पे वॉल्यूम मामले में, और यहाँ पर भी 1% की गिरावट है प्रॉफिट बुकिंग की वजह से। जेपी पावर 4 नंबर पे आपको दिखाई देगा।
की परफॉर्मेंस देखें पिछले चार पाँच ट्रेडिंग सेशन की तो सत्ताईस जुलाई को स्टॉक 34.85 के आसपास था, 1.1 परसेंट की गिरावट हुई थी। अट्ठाईस जुलाई को स्टॉक 35.05 के आसपास आया, 0.6 परसेंट की तेजी के साथ, और 31 जुलाई को स्टॉक ने कमाल कर दिया, 38.20 पे आ गया सीधा स्टॉक 9 परसेंट की बम्पर तेजी के बाद। फिर 1 अगस्त को स्टॉक फिर दौड़ा, 40.50 पर आ गया, 6 परसेंट की शानदार तेजी के साथ। और 2 अगस्त को प्रॉफिट बुकिंग हावी हो गई और 39.70 पर स्टॉक की गिरावट हुई 2 परसेंट की गिरावट के साथ, क्योंकि बाजार में भी गिरावट थी कल, तो उसका असर यहाँ पे देखने को मिला। लेकिन आज स्टॉक ने फिर रॉकेट की गति से दौड़ना शुरू कर दिया। अब ये स्टॉक लगातार दौड़ रहा है और उसके पीछे ये भी वजह है कि कंपनी ने अपने क्वार्टर वन के रिजल्ट का ऐलान कर दिया। तो फ्राइडे 11 अगस्त को हमारे सामने रिजल्ट होगा और रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी उम्मीद है। वैसे इनसाइडर ट्रेडिंग के लिए ट्रेडिंग विंडो क्लोज है और यहाँ पे देख सकते हो कि ये मंडे 14 अगस्त से ट्रेडिंग विंडो खुलेगी, तभी जो कंपनी से संबंधित लोग हैं, चाहे वो बोर्ड के सदस्य हो या फिर एम्प्लॉय हो, वो नॉर्मल ट्रेडिंग कर पाएंगे। अब यहाँ पे अगर हम इसकी परफॉर्मेंस देखें तो बहुत ही बेहतर है और ये आप समझ ही सकते हो कि इसने पिछले सप्ताह भर में ही करीब 25 परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न हमें दे दिया है और यह बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे इसके रिजल्ट की बात करें तो बेहतर रिजल्ट इसलिए आ सकता है क्योंकि पिछले कई सालों से लगातार अच्छा रिजल्ट कंपनी दे रही है। 2019 की बात करें तो जो इनका रेवेन्यू था वो 11,133 करोड़ रुपीज़ के आसपास था और 2023 में ये 23,891 करोड़ रुपीज़ तक पहुंच गया, यानी रेवेन्यू डबल से ज़्यादा हुआ है। अब प्रॉफिट की बात करें 2019 में जहाँ पे 2,254 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट था पूरे साल का, वो 2023 तक बढ़ के 6,337 करोड़ रुपये तक पहुंच गया, यानी प्रॉफिट डबल नहीं बल्कि 3 गुना हुआ है। तो जिस तरह से बिजनेस बढ़ रहा है वो वाकई में स्टॉक को ऊपर लेके जाएगा। और ये बात मैंने आपको लगातार बोली है, जब इसकी प्राइस बाईस तेईस रुपये के आसपास थी, जब ये आईपीओ में शेयर अलॉट हुए, उसके बाद में डिस्काउंट में लिस्ट भी हुआ, तब भी मैंने कहा था कि ये एक लंबी रेस का घोड़ा है, इसमें आप निवेश कीजिए। काफ़ी लोग परेशान होते थे, बार बार कहते थे कि ऐसे स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करने के बोले तो दौड़ ही नहीं रहा है। लेकिन अब आप देख ही सकते हो 2 साल में आपके पैसे डबल हो चुके हैं और डबल से भी ज़्यादा हुए, जिसने भी निवेश का उसको अच्छा रिटर्न मिल रहा है, क्योंकि वाकई में स्टॉक बहुत मजबूत है। इसका ईपीएस बढ़ चुका है 2019 में जहाँ पे 3.43 रुपीज़ था पर शेयर के हिसाब से, वो ईपीएस देख सकते हो कि इस समय 2023 तक 4.85 रुपीज़ तक पहुँच गया है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने यहाँ पे रेलवे प्रोजेक्ट के लिए करीब देख लो कि eight thousand five hundred thirty rupees की एक बड़ी रकम सैंक्शन की है, जिसकी वजह से देख सकते रेल, रेल एयर और रोड प्रोजेक्ट कंप्लीट किए जाएंगे। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के तहत देख दो यहाँ पे रीजनल कनेक्टिविटी की जाएगी, करीब 19 रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट यहाँ पे कंप्लीट किए जाएंगे। तो सरकार लगातार बहुत सारा इस समय फंड प्रोवाइड कर रही है रेलवे के लिए, और ऐसे ऐसे रेलवे रूट जहाँ पे अभी तक रेलवे नहीं चली है वहाँ पे भी नए ट्रैक बिछाए जा रहे हैं। जो सिंगल ट्रैक है उसको डबल किया जा रहा है, सभी ट्रैकों का इलेक्ट्रिफिकेशन किया जा रहा है और जितने रेलवे स्टेशन उनका रीडेवलपमेंट किया जा रहा है, यानी बहुत सारा निवेश किया जा रहा है। और जिस तरह से रेल आप देखें तो लगातार सरकार की तरफ से कोशिश की जा रही है, यह आने वाले समय डेफिनेटली इस सेक्टर में बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन ला सकती है।
एक बड़ी गुड न्यूज और निकल के आ रही है। दिल्ली रेलवे स्टेशन पे देखें तो 11 किलोमीटर का एक एलिवेटेड कॉरिडोर्स बनाने की अनाउंसमेंट की है सरकार ने। ये एक बहुत बड़ा कॉरिडोर होगा जिससे रेलवे के जितने आसपास के जो स्टेशन है उनको जोड़ा जाएगा। आप ये देख ही सकते हो कि इसमें न्यू रेलवे स्टेशन का जो पहाड़गंज स्टेशन है उसको नॉर्थन रेलवे के स्टेशन को जोड़ा जाएगा, मतलब जो स्टेशन नज़दीक है, तो ये करीब 11 किलोमीटर का एक बड़ा कॉरिडोर बनाया जाएगा। तो इस कॉरिडोर के माध्यम से देखें तो आपको मल्टीपल एंट्री मिल जाएगी जो आप स्टेशन पे आ पाएंगे, जिसमें बसंत लेन से लेके दिल दीनदयाल उपाध्याय मार्ग तक। और आप ये समझ सकते हो कि रेलवे के लिए ये एक बहुत बड़ा एक अचीवमेंट होने वाला है। ऐसे में जो लोगों को बहुत सारा बेनिफिट होगा। तो पिछले महीने यहाँ पे देख सकते हो कि रेल डेवलपमेंट अथॉरिटी की तरफ से यहाँ पे तो यहाँ पे देख दो कि कल 2 अगस्त को प्री बिडिंग मीटिंग हुई थी, जिसमें सभी इंटरेस्टेड पार्टी से बातचीत की गई टेंडर को लेकर। जल्दी ही ये टेंडर जारी होगा और ये एक मेगा रीडेवलपमेंट प्लान होने वाला है रेलवे स्टेशन का। आप ये देख सकते हो कि रेलवे स्टेशन दिल्ली का जो है, जहाँ पे लाखों लोग रोज़ के आना जाना करते हैं, और ऐसे में इस स्टेशन को मॉडर्न टेक्नोलॉजी से डेवलप करना है, उसमें बहुत सारा खर्च होगा। और ऐसे में आने वाले समय आप देखते हो कि irfc के लिए एक बड़ा मौका निकल के आएगा। अभी जो irfc में तेजी बढ़ी, इसको ट्रिगर मिला जब इन्होंने एक देख दो कि irfc ने आरआईटीएस के साथ में एक एमओयू साइन किया है। दोनों मिल के म्यूचुअल प्रोजेक्ट ढूंढेंगे, दोनों को फायदा होगा जिससे, और आने वाले समय इसका कामकाज करने की क्षमता बढ़ेगी। और इसी ने इसको एक ट्रिगर दिया और फिर तेजी का दौर शुरू हुआ और अब रिजल्ट भी आने वाला है, जिसके बाद में अगर रिजल्ट बेहतर होगा तो तेजी का दौर शुरू होगा। एक और बड़ा जो रीजन है irfc के दौड़ने का वो है एफआई की तरफ से खरीदारी। एफआई अब इस समय खरीदारी शुरू कर चुके हैं irfc के अंदर, इसकी वजह से भी ट्रिगर मिला और ऐसे में स्टॉक दौड़ना शुरू हो चुका है। अब चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ, जिससे लग रहा है कि स्टॉक थोड़ा और नीचे भी आ सकता है, क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग भी लगातार हो रही है। तो देख सकते हो कि सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर फोर्टी वन की प्राइस से nine lakh seventy six thousand शेयरों की एक बिकवाली हुई। फिर नौ बजकर तेईस मिनट पर फोर्टी पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस से इलेवन लाख सेवेंटी थाउजेंड शेयरों की खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर फोर्टी वन पॉइंट फाइव की प्राइस से ट्वेल्व लाख एटीन थाउजेंड शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद देख सकते हो कि नौ बजकर सैंतालीस मिनट पर फोर्टी टू पॉइंट एट जीरो की प्राइस से thirteen lakh eighty four thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद नौ बजकर सैंतालीस मिनट पर देख सकते हो कि फोर्टी टू पॉइंट सेवन फाइव की प्राइस से ten lakh ninety three thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो उसी समय नौ बजकर सैंतालीस मिनट पर फोर्टी थ्री पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से twenty eight lakh twenty eight thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर चौपन मिनट पर फोर्टी थ्री पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से ten lakh fifty five thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसी समय नौ बजकर चौपन मिनट पर फोर्टी थ्री पॉइंट सिक्स फाइव की प्राइस से देख सकते हैं कि nine lakh ninety five thousand शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद दस बजकर अठारह मिनट पर फोर्टी थ्री की प्राइस से ट्वेल्व लाख सेवेंटी थाउजेंड शेयरों की बड़ी खरीदारी हुई। फिर उसके बाद दस बजकर तेईस मिनट पर फोर्टी थ्री पॉइंट थ्री जीरो की प्राइस से ten lakh forty seven thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी और हुई। तो ये तो आप देख ही सकते हो कि खरीदारी हो रही है बड़े फंड हाउस की जरूर, लेकिन यहाँ पे बड़े फंड हाउस जम के प्रॉफिट बुकिंग भी करे, और ऐसे में क्यों ना करे, क्योंकि स्टॉक पिछले सप्ताह ही करीब पच्चीस प्रतिशत से अच्छा पॉजिटिव रिटर्न दे चुका है।
ऐसे में शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, और अगर आप भी शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, क्योंकि बाजार जिस तरह से निगेटिव बना हुआ है हो सकता है यहाँ पर भी दबाव बने। लेकिन ये जो लंबी रेस का घोड़ा बन चुका है इस समय, और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है उसको बने रहना है। ये आने वाले समय में डेफिनेटली स्टॉक थ्री डिजिट में जाएगा और आने वाले समय नहीं पाँच दस साल अगर होल्ड करेंगे तो ये फाइव हंड्रेड को भी टच कर सकता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए ये निवेश का बहुत अच्छा मौका है। कंपनी बहुत मजबूत है। सबसे जो बड़ी बात है, कम्युनिटी सेंटीमेंट हंड्रेड परसेंट बाय की कॉल दे रही है, यानी इसमें लोगों का रुझान पॉजिटिव बना हुआ है। हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट बाय की कॉल है, तो आपको इन्वेस्टमेंट कर लेना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.